हेलो दोस्तो एवले निगमा में अपका फिर से स्वागत है दोस्तो हमारी इस दुनिया में ऐसी कई हांटिट लोकेशन्स हैं जो पहले बहुत सुनसान थी वहाँ पर कुछ न कुछ ऐसे इंसिडेंट हुए जिसके कारण वो हांटिट बनी उसके बाद वहाँ पर कुछ न कुछ निर्मान हुआ और उसके बाद वहाँ के पैरनॉर्मल इंसिडेंट्स सब के सामने आने लगे आज हम आपको ऐसी इग हांटिट लोकेशन के बारे में बताएंगे जहां डर की सची तस्वीरें वहाँ से गुजरने वाला हर व्यक्ति महसूस कर सकता है वहाँ से जाने वाले हर व्यक्ति ने पैरनॉर्मल चीज़ों को एक्सपिरियंस किया है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का मिस्चीरिस हांटिट सफर करक हाईवे दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं मलेशिया के एक ऐसे हॉंटिड हाइवे के बारे में चोकि अपनी हॉंटिड एक्टिविटीज के लिए सिर्फ मलेशिया में ही नहीं पूरी दुनिया में मशूर है ये हैवे इतना हॉंटिड है कि यहां पैरनॉर्मल एक्सपर्ट्स आते जाते रहते हैं इस हैवे का नाम है करक हैवे दोस्तो करक हैवे को बनने में 7 साल लगे इसका निर्मान 1970 में शुरू हुआ था और 1970 में इसे पहली बार इस्तमाल किया गया था और उसके बाद इसे पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया हैवे के ओपन होते ही यहां पर बहुत एक्सिडेंट्स होने लगे और जब एक्सिडेंट्स की जाच हुई तो पता चला कि उसके पीछी के कारण हमेशा पैरनॉर्मल थे जब एक्सिडेंट्स की वज़ा पूछी गई तो जिनका एक्सिडेंट हुआ उन्होंने बताया कि उन्होंने एक्सिडेंट्स होने से पहले उनकी गाड़ी के आगे अचानक से एक पुरानी मॉडल की पीले रंग की वॉक्स वैगन कार को देखा जिससे टक्कर होने से बचाने के लिए उन्होंने अपनी गाड़ी मोड़ी और गाड़ी मोड़ते ही उनका एक्सिडेंट हो गया और यहां जितने भी एक्सिडेंट हुए उसमें मैक्सिम वज़ा ये येलो कलर की कार निकली बहुत लोगों ने इस कार की पिचर्ज भी ली है Malaysian पुलिस ने इस कार को डूढ़ने की बहुत कोशिश भी की पर ये कार Malaysian पुलिस को कभी नहीं मिली ये सब सच था या जूट इस बात के लिए पुलिस ने खुद इस हाईवे पर इन्वेस्टिगेशन शुरू करती और उसके बाद पुलिस ने खुद उस कार को इस हाईवे पर एक्सवीजेंस किया पुलिस ने खुद इस कार को देखा है इस हाईवे पर और ये कार हमेश्या रात के समय ही डिखती है Paranormal Experts के द्वारा ऐसा बताया जाता है कि रात के समय ही इस कार को देखा जा सकता है ये कार अचानक से Highway पर प्रकट होती है और फिर अचानक से ही Highway पर चलती काडियों के बीच से गायब हो जाती है अगला paranormal incident जो यहाँ देखा गया है वो यह है कि यहाँ पर एक 9 साल का लड़का देखा गया है जिसकी दोनों आखों से खून निकलता है वो लड़का रात के समय यहाँ दिखाई देता है बहुत लोगों ने उसको देखा है कईयों ने तो उसको सड़क के बीचो बीच गयब होते देखा है अक्सर वो लड़का सड़क के किनारे रोते हुए दिखता है और वो जोर-जोर से चिलाता है जो उसको देखकर लुकता है उससे वो अपनी मा के बारे में पूसता है जब उस लड़के को जवाब नहीं मिलता तो वो जोर-जोर से चिलाते हुए आखों से ओजल हो जाता है इस हैवे पर हर मोड पर डर की सची तस्वीरे दिखती है और आपको एक किस्सा और बताते है जो खुद यहां की मलेशन पुलिस ने एक फैमली के साथ होते हुए देखा था यह कहानी है एक छोटे से परिवार की जिसमें पदी-पत्नी और उनका दो साल का बच्चा था वो फैमली रात के वक्त अपनी कार में करक हाइवे से गुजर रही थी तब ही करक हाइवे पर एक पेट के नीश जाकर उस फैमली की गाड़ी खराब हो जाती है उनकी गाड़ी के इंजन से दुआ निकल रहा था यह देखकर वे आदमी अपनी गाड़ी से बाहर निकला और उसने बोनट खोल कर चेक किया तो उसे पता चला कि रेडियेटर में पानी सूख चुका है फिर उस आदमी ने अपनी गाड़ी में पानी चेक किया पर पीने तक का पानी उस फैमली के पास नहीं था रात बहुत हो चुकी थी चारो और अंधेरा था इसलिए वो आदमी अपनी गाड़ी में जाकर बैट गया और मदद मागने के लिए और गाड़ीों के गुजरने का वेट करने लगा बहुत देर हो गई और कोई गाड़ी जब आसपस नहीं दिखाई दी तो वो पानी की कुछ खाली बोटल्स लेकर खुद निकल पड़ा और बीवी से कहा जब तक वो ना लोटे तब तक गाड़ी के सारे डोर्स लॉक रखना बहुत लाइट्स नहीं हैं इसलिए खिड़की भी बंद रखना और वो आदमी पानी की खाली बोटल्स लेकर चला गया उस आदमी को गए पंदरबिस मिनट ही हुए थे कि अचानक गाड़ी में बैठी महिला जोर से चिलाई प्यूकि उस कार की छट पर रात के सननाटे में बहुत जोर से कोई भारी चीज़ आकर गिरी और उस भारी चीज़ के कार की छट पर गिरने के पाद कार की छट से ऐसी आवाजे आ रही थी जैसे कोई बहानक जंगी जानवर अपने शिकार को नोच नोच के खा रहा हो ये वाजे इतनी भारी थी कि उस औरक ने डर के मारे अपने बच्चे को चाती से चिपका लिया तब ही अचानक पुलिस की पेट्रोलिंग कार वहां आ गई और उसमें से पुलिस गार्ड्स ने कार के अंदर टॉर्च मारी और छट पर भी वह पेट्रोलिंग कार उस फैमली की कार से दोर थी जैसे ही गार्ड्स की टॉर्च चट पर पड़ी तो वह भयानक आवाजे चट पर से आनी बंद हो गई पुलिस कार्ड्स ने जोर से उस महिला को बोला कि जल्दी कार से बाहर आओ और पीछे मुड़कर मत देखना ये बात सुनकर महिला से रुका नहीं गया और जैसी उसने पीछे मुड़कर देखा वो जोर जोर से चिलाने लगी और रोने लगी उस गारी की चट पर कुछ इतना भयानक था जो देखने वालों के पैरों के नीचे से जमीन हिला देता दरसल उस कार की चट पर उस औरत के पती की कटी फटी लाश पड़ी थी उस लाश का सिर कायब था हर तरफ से उसमें से खून बहरा था वो मंज़र इतना भयानक था कि वो औरत वहीं भियोश हो गई तबी फटफट पुलिस गार्ट्स उस औरत को और उसके बच्चे को हैटकवाटर्स ले गए और वहाँ से बैकप और एंबुलेंस का अरेंजमेंट कराया उस औरत को जब होश आया तब उसने गार्ट्स को बताया कि वो लाश और किसी की नहीं बलकि उसके पती की है पर ऐसी हलत उसके पती की किसने ये सवाल गार्ट्स से उस महिला ने पूछा पुलिस गार्ट्स ने बताया कि वो लोग हाईवे पर पेट्रोलिंग कर रहे थे कि तबी एक भारी जानवर उड़ता हुआ एक जिन्दा आदमी को लेकर जा रहा था हमने उस जानवर का पीछा किया और पीछा करते करते वो जानवर गारी की छट पर आकर बैट गया हम जब तक कुछ action लेते तब तक उस ने उस आदमी के टुकड़े टुकड़े कर दिये थे और जब हमने आपको देखा तो हमने उस राक्षस की आखों में टॉर्च मारी जिस से आपकी जन बचाए जा सके खत्रा देखकर वो जानवर जंगल की और उड़ गया और अपने मूँ में इस आदमी का सर ले गया वो राक्षस काफी अजीब था बहुत बड़ा था उसके पंग भी थे पूरे शरीर पर बाल भी थे बहुत ही कुंकाल लग रहा था ये सब खुद यहां के पेट्रोलिंग गार्ट्स ने दिखा था इस जानवर के पीछे की क्या स्टोरी है ये कोई नहीं जानता पर इसे कई लोगों ने देखा है कहते हैं ये हाइवे के पास के जंगलों में ही रहता है अब आपको बताते हैं कि पीले रंकी वॉक्स वेगन का क्या रहसे है सोर्सिस के अकॉर्डिंग 1956 में करक हैवे वाली जगा पर एक औरत ने अपने ही पती को बड़ी ही बेरहमी से मार डाला था और मारने के बाद उस औरत ने अपने पती की लाश को उसी पुराने मॉडल की पीली वॉक्स वेगन गाड़ी में बंद करके छोड़ दिया था हाला कि तब वहाँ पर कोई हैवे नहीं बना था लेकिन जब वहाँ पर करक हाइवे का निर्मान हुआ और जैसे ही वहाँ पर गाड़ियों का आना जाना शुरू हुआ तबी से उस हाइवे पर वेपिली वॉक्स वेगन बहुत ही रहसे में धंग से दिखनी शुरू हो गई ऐसा बताया जाता है कि ये गाड़ी सड़ गई थी और इसके अंजर पंजर आज भी इस हाइवे के नीचे तफन है